हालो गईजाब सभी सात्यों का स्वागत है आपके अपनी यीटूब चैनल टॉपसिंट पर तो यूपी स्कॉलर्सिफ को लेकर के बहुत सारे चात्र परेसान है और परेसानियों के अपकी बार कई सारे रीजन है उनके बारे में हम लोग बात करेंगे और साती साथ आवेदन साई स्टेटास आएगा अभी तो बहुत कुछ होना है तो आप लोग जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको सारी जो अपडेट है वो आपको मिल सके क्योंकि जाहिर सी बात है आप लोगों के बहुत अच्छातर ऐसे होंगे जो बीड और डेलेड में उनके 40 से 50 अजार जो है आपकी स्कॉलर सी पानी वाली है तो ऐसा नहों कि आपको कोई अपडेट आए और आपको ना मिल पाया और आपको जो है वो सुधार करना हो और आपकी जो स्कॉलर सी पहे हो हाथ में आते आते चूट जाए तो इसलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर जिना के लिए आनलाइन आवेदन करने के बाद लखनो विस्विद्याले के चात्र अब विस्विद्याले के चात्र अनुभाग में फॉर्म जमा नहीं कर पा रहे हैं फॉर्म के साथ 75 प्रस्त अटेंडन्स बेरिफाई होने की अनिवारता चात्र वृत्ती की राह में यहां पर बता जा रहा कि ब्रहस्विद्याले के चात्र अनुभाग में इसकी लंबी लाइन लगी रहे हैं चात्र ने बताया कि अभी तो सेशन की सुरुआत ही हुई है ऐसे में किसी की 2-3 तो किसी 4 कच्छाई ही हो पाई चात्र वृत्ती के लिए आवेदन करने वह बाकी प्रिक्रिया पूरा करने में काफी चात्रों की कच्छाएं भी मिस हुई है इसके चलते 2-4 कच्छाओं में 75% अटेंडेंस दर्साने में समस्या कड़ी हो गई है विभाग फॉर्म पर अटेंडेंस वेरिफाई लिखकर तो दे रहा है लेकिन जब यो अनुभाग में फॉर करने जा रहे हैं तो करमचारी या कएकर फॉर्म जमा नहीं कर रहे है कि इस पर 75% अटेंडेंस की बात नहीं लिखी है इससे चात्र परिसान और भटक रहे है ऐसा लगवग हर एक इसकूल और हर एक इनुश्टी के चात्र परिसान है क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीजन है कि भाई अरिक्षा फॉर्म भरा जाने लगा जैसे अभी बेड़ वाले को ही मैं एक्जामपल ले लो तो बेड़ वाले ही 2022 में अभी उन्होंने अभी उन्होंने अडमीसन ही लिया है और अभी उनकी क्लास कहीं जादा जादा एक दो ही क्लास हो पाई होगे तो ऐसे में 75 परषटत उपस्तिती कैसे जो है छात्र कोई लिप आएगा थीक है तो यह चीजें दिक्कतें यहाँ पर आ चुकी है तो यह बदलाऊ जो 75 परषटत वाला है इसमें दिक्कतें आ रही है साती साथ अभब हम बात करते हैं यहाँ पर अंतिम्तित बीतने के बाद सैक्णों की संक्या में चात्र आवेदन करने से चूग गए हैं अभी लखनो विस्तु विद्याले संबंद सभी महाविद्यालों में यूजी वा पीजी की प्रिवेस प्रक्रिया चल लेए प्रिवेस होने के बाद ही चात्र आवेदन कर सकते तो यहाँ पर सिर्फ लखनो विस्तु विद्याले की अब बात नहीं है, पूरे अगर हम उत्तर प्रदेश की बात के हैं, तो लाखों छात रहसे हैं, जिनका अभी भी यूज कॉलर सिफ का फॉर्म जो है वो नहीं भर गया है, यहाँ पर बताएगा कि कई कोर्सों के रिजल्ट भी जारी नहीं हुए है, प्रिबेश ना होने वा रिजल्ट जारी ना होने के चलते सैक्रों छात रावेदन से चूक गए हैं, कुल सचिव संजय मेधावी ने बताया कि कुल्पत की अनुमोदन के पस्चाद समाज कल्यार विभाग से आवेदन की अंतिमति थी 30 नॉमबर तक विस्तारित करने का अनुरोद किया गया है, यानि कि जो लखनो इनुवस्टी के कुल्पत ये उन्होंने ये कहा है, कि कम से कम 30 नॉमबर तक जो डेट है, उसको एक्स्टेंड किया जाए, इसको इंतिजार करना होगा, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, जिसस भी information मिले, scholarship को लेकर के आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाए, तो जल्दी से subscribe कर लिजिए और bell icon को दबा दीजिए, तो मिलते हैं अंगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस रहिए, जैहिन, जैभारत,